नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आप सभी के लिए एक खुशखबरी है, AIIMS 2022 सेशन के लिए जिन कैंडिडेट ने एंट्रेंस एग्जामिनेशन दिया था उनका रिजल्ट भी डिक्लेयर कर दिया गया था, लेकिन काफ़ी टाइम से आप काउंसलिंग का वेट कर रहे थे। तो आपका काउंसलिंग का बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल दोनों का शेड्यूल है वो जारी कर दिया गया है। आप ऑफिशियल वेबसाइट पे भी देख सकते हैं और ये नोटिस जारी किया गया है। मैं सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझा दूंगा, किस तरीके से आपको मॉक राउंड में पार्टिसिपेट करना है, फर्स्ट राउंड में कैसे पार्टिसिपेट करना है, चॉइस फिल किस तरीके से करनी है, आपको एक्सेप्ट रिजेक्ट वाला क्या आपको प्रोसीजर फॉलो करना है। तो आपको समय समय वीडियोज़ के माध्यम से सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दी जाएगी। आप पैनिक ना हो और जल्दबाजी में कुछ गलती मत करना जिससे कि आपका अच्छा खासा स्कोर होने के बावजूद भी आपको एडमिशन ना मिल सके। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, जिससे कि समय रहते ही आपको सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं आपकी बीएससी नर्सिंग के शेड्यूल के बारे में। तो बीएससी नर्सिंग का शेड्यूल आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपका सबसे पहले हुआ इसमें मॉक राउंड। मॉक राउंड क्या होता है मैं डिटेल में आपको समझा दूंगा। आप एक बार शेड्यूल देख लीजिए नर्सिंग और पैरामेडिकल दोनों का, क्योंकि इंपॉर्टेंट डेट्स आपके लिए सबसे पहले जानना ज़रूरी है। तो आपका सबसे पहले होगा मॉक राउंड। मॉक राउंड आपका कब से स्टार्ट होगा? सत्रह नौ दो हज़ार बाईस से आपका स्टार्ट होगा और बीस नौ दो हज़ार बाईस तक होगा। मैं सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा किस तरीके से पार्टिसिपेट करना मॉक राउंड में, क्या प्रोसीजर है, कि चॉइस फिल किस तरीके से करनी है, मॉक राउंड का मतलब क्या होता है, ये सारी जानकारी। मॉक राउंड फर्स्ट आपका जो अनाउंसमेंट है कि सीट अलॉटमेंट है वो बाईस नौ दो हज़ार बाईस को आपका जारी कर दिया जाएगा, मतलब कि थर्सडे को। उसके बाद में चालू होगा आपका फर्स्ट राउंड, जिसमें आपको अपनी चॉइस फिल करनी रहेगी। वो चालू हो जाएगा आपका तेईस नौ दो हज़ार बाईस से चौबीस नौ दो हज़ार बाईस, मतलब इसमें दो ही दिन का आपको टाइम दिया गया है। फिर आपका सीट एलोकेशन फर्स्ट राउंड का उनतीस नौ को आपका जारी कर दिया जाएगा। और ऑनलाइन एक्सेप्टेंस है, जो आपको सीट अलॉट हुई है आपको एक्सेप्ट करना है या रिजेक्ट करना है, नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट करना है या नहीं करना है, वो प्रोसीजर आपको फॉलो करना होगा। वो तीस नौ से आपका छः दस के बीच में रहेगा। ये तीस नौ से छः दस के बीच में ही आपको अपनी कॉलेज रिपोर्टिंग भी करवानी रहेगी, अपने डॉक्यूमेंट वगैरह सबमिट करने रहेंगे, डीडी वगैरह, वो प्रोसीजर मैं समय समय पर आपको समझाता रहूँगा। सबमिशन ऑफ डॉक्यूमेंट, ये मैंने चीज़ बताई थी रिपोर्टिंग और डीडी वगैरह का, वो तीस नौ से आपका छः दस के बीच में। तो ये फर्स्ट राउंड का शेड्यूल आपका जारी कर दिया गया है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए अच्छे से, ये डेट आपके दिमाग में रहनी चाहिए क्योंकि ये सबसे इम्पोर्टेंट है। अब नेक्स्ट आपका आता है सेकेंड राउंड का। तो सेकेंड राउंड का लिए आपको सबसे पहले ये जानना ज़रूरी रहेगा कि फर्स्ट राउंड में कितनी सीटें आपकी फिल हो चुकी है और कितनी आपकी वैकेंट रही है। तो यहाँ पे अगर सेकेंड राउंड की बात करें तो सीट वैकेंट की लिस्ट है वो ग्यारह दस को जारी कर दी जाएगी और उसमें आपको जिस सीट एलोकेशन है वो आपका जारी कर दिया जाएगा बारह दस दो हज़ार बाईस को। तो आपको जो फर्स्ट राउंड में जो चॉइस फील करेंगे वो आपको अच्छे से फील करनी है, क्योंकि फिर दोबारा सेकंड राउंड में आपको चॉइस चेंज करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। ये आपको अच्छे से ध्यान में रखना है, मैं पहले ही बता रहा हूँ, क्योंकि फिर आप सेकंड राउंड में आपको इश्यू हो जाएंगे। तो आपका जो स्कोर है उस स्कोर के बेसिस पे ही आप मॉक राउंड में आप एक बार फिल कर लीजिए और आप फर्स्ट राउंड में, सेकंड राउंड में आपको वो ऑप्शन नहीं मिलेगा अपने कॉलेज चॉइस फिल करने का। तो सेकंड राउंड में आपका केवल सीट एलोकेशन ही जारी किया जाएगा सीट वैकेंट के बाद में। ऑनलाइन एक्सेप्टेंस अलॉटेड सीट जो रहेगी वही सेम फर्स्ट राउंड जैसे ही, वो तेरह दस से अठारह दस के बीच में, ये तेरह दस से अठारह दस के बीच में आपको अपनी सीट एक्सेप्ट भी करनी है। उसके बाद में आपको रिपोर्टिंग भी करवानी है, जो भी कॉलेज आपको अलॉट होगा, डीडी वगैरह अपने डॉक्यूमेंट वगैरह, वो प्रोसीजर सारा आपको ये तेरह दस से अठारह दस के बीच में सेकंड राउंड की ये प्रोसेस है। ये तो हो गया आपका बीएससी नर्सिंग का। अब आपका पैरामेडिकल का जो विभिन्न कोर्सेज हैं उनका आप शेड्यूल एक बार जान लीजिए। ये आपका जो प्री सीट एलोकेशन है, जो मॉक राउंड ही है, एक तरीके से आप मॉक राउंड ही इसे समझ लीजिए, ये आपका स्टार्ट होगा। इसमें आप अपना सब्जेक्ट फील कर सकते हैं और अपनी चॉइस फील कर सकते हैं। ये आपका सत्रह नौ से बाईस नौ के बीच में आपका स्टार्ट हो जाएगा। फर्स्ट राउंड आपका स्टार्ट होगा, जो आपका अनाउंसमेंट है सीट एलोकेशन का, आपको इसमें ही अपनी जो चॉइस फील करनी रहेगी, जो प्री सीट एलोकेशन है, यही आपका पहला प्रोसेस रहेगा। इसमें आपने अच्छे से ही फील करनी है पैरामेडिकल वालों के लिए। पैरामेडिकल वालों के लिए जो प्री सीट एलोकेशन है उसी में ही अपनी सारी चॉइस फील करनी है, बाद में ऑप्शन नहीं मिलेगा, ये मैं पहले ही बता रहा हूँ। बीएससी नर्सिंग में मॉक राउंड में ऑप्शन मिलेगा, फर्स्ट राउंड में मिलेगा, लेकिन पैरामेडिकल वालों को केवल जो फ्री सीट जो मॉक राउंड होगा उसी में ही आपकी चॉइस फिलिंग का ऑप्शन मिलेगा। फर्स्ट राउंड की जो सीट एलोकेशन छब्बीस नौ को जारी कर दी जाएगी। एक्सेप्ट या रिजेक्ट करना है वो सत्ताईस नौ से तीन दस के बीच में। इसी टाइम ड्यूरेशन में आपको अपना जो रिपोर्टिंग प्रोसेस है वो कंप्लीट करनी रहेगी। डॉक्यूमेंट ओरिजिनल फोटोकॉपी वगैरह वो सारा मैं समझाता रहूँगा। ये प्रोसेस आपको करनी रहेगी। ये फर्स्ट राउंड का है। सेकेंड राउंड का आप यहाँ पे देख लीजिए कितनी सीट आपकी वैकेंट रहेगी। सात दस को लिस्ट जारी कर दी जाएगी। फिर जो अनाउंसमेंट है सीट एलोकेशन का आठ दस को जारी कर दिया जाएगा, सीट जो अलॉट होगी वो। फिर आपका एक्सेप्ट करने की जो डेट दी गई है रिपोर्टिंग की डेट है वो आपकी दस दस से चौदह दस के बीच में दी गई। ये पैरामेडिकल का आपका यहाँ पे शेड्यूल दिया गया। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अच्छे से आप इसको समझ लीजिए। तो दोस्तों ये आपका शेड्यूल है वो जारी कर दिया गया। अब मॉक राउंड में किस तरीके से पार्टिसिपेट करना है, इसका क्या मतलब है, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको डिटेल में सारी चीज़ समझा दूंगा। I hope video आपके लिए यूजफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, जिससे कि जिन कैंडिडेट ने अपना एंट्रेंस एग्जामिनेशन दे रखा है और जो काउंसलिंग के लिए वेट कर रहे थे उन तक ये वीडियो पहुंच सके और वो समय रहते ही अपनी प्रोसेस को कंप्लीट कर सके। तो कर भला तो हो भला। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।